हेलो गाईज, माइनेम इस सुर्भी सरकार, वेलकम और वेलकम बाक तो माई चानल, दाट इस विशुप एस यू नो गाईज, हमारे इंडिया में कितने दिफ्रेंट यूनिक कल्चर्स है हर प्लेस का अपना एक ब्यूरिफुल डिफ्रेंट कल्चर होता है ऐसे ही आज मैं आप लोगों को एक हिमार्चल के ट्रेडिशन से इंट्रडियूस करवाती हूँ आज हम पहुच गए हैं हिमार्चल के एक मैरिज फंक्षन में जहां चल रहा है संगीत का फंक्षन हम अभी पहुच गए हैं होने वाली दुलहन के घर में सामली मेंबर्ज और नेबर्स लोग गीती गा रहे हैं वहीं घर के किसी आंगन के कोने में मेहमानों के लिए खाना बन रहा है यही वो खाना है जो बहुत स्पेशल है हमार्चल में हमार्चल के शादी हो या बर्दे पार्टी श्राद हो या कोई भी फंक्षन हो हमार्चल के फंक्षन में धाम खिलाया जाता है उस धाम को उन्हेक तरह से बुलाया जाता है जैसे कांगडी धाम, कांगडा में कांगडी धाम, हिमाचली धाम या पहाडी धाम ये जो धाम का खाना बनता है वो बनवाया जाता है ब्रामणों के हातों से एक particular caste होता है ब्रामोनों का जिसे कहते हैं बोतिस वही डिमास्टर्स होते हैं ये खाना बनाने में और जैसा कि आप देखी पा रहे होंगे कि जो खाना बन रहा है वो पीतल के बर्तोनों में बनाया जाता है और इन स्पीतल के बर्तोनों को इस पेशली लोकल भाशा में चरोटी कहा जाता है मिनिमम पांस तरगी सबजी होती है और मैक्सिमम साथ तरगी सबजीयां होती है विद चावल उनली यहां खाना खाने फर्स्ट बैच बैठ चुका है देखिए प्लेट सब कर दिया गया है और पानी भी सब कर दिया गया है यहां के यह भी स्पेशलीटी है कि जब खाना खाने बैठेंगे तो लोग नीचे ही बैठते हैं टेबल चेर उनके लिए जो बुजूर्ग है बैठ बाते जिनको पैर में प्रॉब्लम है तो वही बैठते हैं बाकी नीचे हम बैठ चुके हैं यह प्लेट में दिया गया गर्मा गरम चावल दिस इस काल्ड मदेरा आलु छूले की सबजी मकंत बड़ी मकंत बड़ी चने दखटा मतर पनीर मा की दान पालक और चने की सबची चने की दान यहां लोगों का खाना हो चुका है लोगों का खाना हो चुका है लोग अपने अपने ग्लास उठा के ऐसे हाथ धो ले रहे आपने अपने देखा हिमाचल का एक मैरिज फंक्शन वहां का कल्चर कैसे लोग नास्ते गाते हैं खुशिया मनाते हैं और कैसे वो खाना खाते हैं हिमाचली धाम कांगडी धाम यह खाना आपको किसी होटल में भी मिल जाएगा क्योंकि यह बहुत यूनिक तरीके से बनाया जाता है पीतल के बर्तोनों में बनाया जाता है और इसके अलग ही अपने ट्रेजिटेशनल वाले मसाले होते हैं तो यह खाने का टेस्ट आपको कहीं और नहीं मिलेगा तो आप ज़रूर आएं और ज़रूर कांवी धाम का मसा लें I hope guys you like the video अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक बटन प्रेस कर दीशिये और सब्सक्राब तो माई चैनल इसे शेयर खना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए stay happy stay tuned stay healthy bye bye